So what's going on guys, R G here. मैं आ गया हूँ आप लोगों के लिए लेके एक और रिएक्शन वीडियो। गाइज मेरी थोड़ी सी तबीयत डाउन है आज। मैंने सोचा नहीं था कि मैं इस तरीके से वीडियो बनाऊंगा आप लोगों के लिए, लेकिन मजबूरी ये है कि वीडियो मुझे लेके आनी है आप लोगों के लिए। और पहले मैंने सोचा था कि आज एक ही वीडियो डालूंगा भास्कर ओप्सवल की, पर फिर अचानक से एक ऐसी बात सामने आई कि गुस्से का लेवल थोड़ा अलग हो गया। कई बहन चोद, ये indian idol वालों ने मुझे एक बात बताओ, क्या कसम खा रखी है कि सिंगिंग रियलिटी शो बोल के हम हर तरह का चुतियापा करेंगे। यहाँ पे किसी कंटेस्टेंट के प्रति हेट नहीं है, किसी सिंगर के प्रति हेट नहीं है। यहाँ पे हेट सिर्फ इस बात को लेके है कि भैया आप सिंगिंग रियलिटी शो में एक डिजर्विंग कैंडिडेट रितो को बाहर कर देते हो और वहाँ पे आपको सिंगिंग के अलावा हर तरह की भंडगिरी करनी है। एक बात बताओ बहन चोद, तुमने लव स्कूल खोल रखा है कि ये indian idol है? पहले एक दो सीजन पहले की बात है, वहाँ पे ड्रामेबाजी चल रही थी ये वाली, आदित्य नारायण और नेहा चूतड़ खक्कड़ के बारे में। इन लोगों की लव स्टोरी को इन लोगों ने एक सीज़न पूरा खींचा था, फिर उन्होंने अगला सीज़न भी खींचने की कोशिश करी, वो तो कुदरती आदित्य की शादी हो गई। फिर उसके बाद ये नेहा का सीन क्रिएट हुआ। भैया मतलब मेरे को समझ में नहीं आ रहा। और अगर आप इस बार का indian idol लगा लो, इनके पास लव स्टोरी नहीं थी आगे लेके आने के लिए, तो इन्होंने ये कलेश मचाया। ये भी नहीं, एक्चुअल में ये वाला काव्या और चिराग, यार इतने अच्छे सिंगर्स हैं दोनों, दोनों को सिंगिंग करने दो ना भाई। आलतू फालतू की हर चीज़ करा रहे हैं वहाँ पे। वो चूतिया विनीत मिमिक्री कर रहा है, सिंगिंग छोड़ के उससे मिमिक्री कराई जा रही है, इनसे लव स्कूल के पार्ट्स कराए जा रहे हैं। भैया तुम क्या खोलना क्या चाहते हो? ये ये रियलिटी शो है। डिजर्विंग सिंगर rito riba तुमने बाहर कर दिया, मतलब कसम खा रखी है कि बैठ के हगना है। आज मेरी तबीयत खराब है थोड़ी, हिम्मत नहीं है मेरे में बोलने की ज़्यादा, नहीं तो मैं तुम्हारी अच्छी उतारता इस टाइम पे। अब काव्या चिराग वाला एंगल इन्होंने थोड़ा सा डाउन होता नज़र आया, लोगों ने उसको ज़्यादा पूछा नहीं उस एंगल को, तो अब इन्होंने ये चुतियापा चालू करा, ये वाला ये वाला ये वाला सॉरी गाइस, ये वाला RISHI SINGH और बिदिप्ता की जोड़ी। भाई ये अलग ही सीन चल रहा है, ये एक नया लव एंगल लेकर आया। नहीं मादर चोद, तुम्हारे से कंटेंट नहीं बन रहा। इतने ज़्यादा सिंगर्स को तुम फ्री में वहाँ पे गवा रहे हो, उनको कुछ नहीं दे रहे हो। एंड ऑफ the day उनका सारा कंटेंट तुम यूट्यूब पर डालोगे, तुम टेलीविज़न से भी पैसे कमाओगे, तुम स्पॉन्सर से भी पैसे कमाओगे, सिंगर्स को तुम डेली नहीं दोगे। अभी तुम्हारे लिए ये रियलिटी शोज़ को डेली सोप बनाना ज़रूरी रह गया।
क्या फ़र्क है? यहाँ पे टैलेंट की तो बात ही नहीं हो रही है। आप एक बात बताओ, एक रियलिटी शो, एक ऐसा चूतिया रियलिटी शो indian idol बनता है जिसके अंदर अभी तक फिनाले तक की बात नहीं हो रही और उसके अंदर लव लव एंगल्स पे लव एंगल्स बने चले जा रहे हैं। मतलब क्या, मतलब गंदगी किस लेवल तक करनी है तुमने? बहनचोद रियलिटी शो को डेली शो बना दिया है। इतना बढ़िया सिंगर RISHI SINGH, यार एक बात बताओ, अभी तक कोई गलती नहीं निकली। मैंने एक एक परफॉर्मेंस ऐसी नहीं देखी जिसमें इनके जज ये बोल रहे हो कि यहाँ पे तुम्हारी गलती थी। ऐसे कौन से तुम मतलब महारथी ले आए यार। मैं बड़ा डिसअपॉइंटेड हूँ guys, and I am sorry for this format. I will be back to my studio in one और टू वीडियोस का एक वीडियो शायद ऐसी और आएगी, उसके बाद नहीं आएगी। I will be back to my studio, so क्षमा चाहता हूँ उसके लिए। लेकिन एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि यार ऐसे मैंने फुद्दू बंदे ज़िंदगी में पहली बार देखे हैं। एंड लिटरली यार मतलब क्या ही लोग हैं यार ये। मतलब सिंगिंग रियलिटी शो के नाम से टैलेंट के अलावा हर चीज़ की बात होती है, ग्रूमिंग के अलावा सिंगर की हर चीज़ की बात होती है। एक काम करना, पहले एक गरीबी वाली कहानी बना लो। रियलिटी शोज़ का जो क्रक्स बन रहा है ना वो ये बन रहा है कि पहले एक गरीबी वाली कहानी बना लो, उसके बाद वहाँ जाके वो कहानी सुनाओ, मेरा बाप कच्छे बेचता है, ऐसे कहानियाँ हैं। उसके बाद आ, क्या कहते हैं, आधे से ज़्यादा वहाँ पे ले आएंगे मे, मे, मेरे फादर। मैं किसी प्रोफेशन को डिसग्रेस नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पे ये हरकतें करते हैं, मैं वही बात कर रहा हूँ। कोई मोची बन गया, कोई कुछ बन गया, मैं किसी कम्युनिटी की बात नहीं कर रहा यार। तुम एक प्रोफेशन को इतना डाउनग्रेड करके दिखा देते हो ना वहाँ पे कि यार एक जूता ठीक करने वाला बंदा है, क्यों वो उसकी डिग्निटी नहीं है, उसके प्रोफेशन को तुम डाउनग्रेड करते हो, क्यों ही दिखाना है वो सब वहाँ पे। फिर उसके बाद इनको टी आर पीज़ के नाम पे जब पता चल जाए कि एक पैरेलल शो ज़्यादा अच्छा जा रहा है, तो वहाँ पे इनको टी आर पीज़ के नाम पे लव स्टोरीज क्रिएट करनी होती हैं। क्या चुतियापा चल रहा है, मेरे को समझ में नहीं आ रहा। गाइज आप लोगों का क्या विचार है कमेंट्स में ज़रूर लिखना। बुरा लगता है यार ये सब देख के। गाइज लाइक शेयर सब्सक्राइब दबाना मत भूलना वीडियो को, और सब्सक्राइब ज़रूर कर लो यार चैनल, because हमारा जो टारगेट है, जो हम करना चाहते हैं ना नए सिंगर्स के लिए, वो एक सर्टेन लेवल अचीव करे बिना पॉसिबल हो नहीं पाएगा। मैंने बहुत कोशिश करी है, बट एक सर्टेन लेवल अचीव करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब वो लेवल अचीव होगा तभी कर पाएंगे हम, क्योंकि मैं अकेला ये कितना कुछ कर नहीं पाऊँगा। अभी अभी भी है देखो, मैं अकेला हूँ, इसी वजह से इस हालत में वीडियो हो रही है, तबीयत भी मेरी इसी वजह से ख़राब हुई है। अगर यही हम एक लेवल क्रिएट करके एक सेटअप बना पाएँ, प्रॉपर एक टीम रेडी कर पाएँ इस चीज़ से related, we can easily function into a very better platform. तो गाइस सपोर्ट चाहिए आप लोगों का, शेयर करो यार वीडियोस को प्लीज़ गाइस। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Stay tuned, keep watching.